मयंक एक मुंबई की प्राइवेट कंपनी में इंजीनियर था। शुरू से पढ़ने में होशियार, समझदार और एक व्यवहारिक होने के नाते सब लड़कियाँ उसको पसंद करती थीं। लेकिन वो तो बस रोशनी को ही चाहता था और रोशनी भी उसे चाहती थी, मगर कभी दोनों ने एक दूसरे को बताया नहीं। एक दिन मयंक ने रोशनी को अपने दिल की बात बता दी।
रोशनी, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
रोशनी भी मयंक को बहुत चाहती थी, इसीलिए उसने भी मयंक को शादी के लिए हाँ कह दी। दोनों ने जल्दी ही शादी भी कर ली। मयंक और रोशनी का जीवन खुशी खुशी चल रहा था। एक दिन की बात है,
रोशनी, आज संडे है और बहुत दिनों से हमने कोई मूवी भी नहीं देखी है। क्यों ना आज हम बाहर घूमने चलें और मूवी के साथ साथ लंच भी बाहर ही करेंगे।
वाह ये तो बहुत ही अच्छा प्लान है मयंक। मैं अभी तैयार होकर आती हूँ।
मयंक और रोशनी दोनों घूमने के लिए निकल जाते हैं। बारिश होने की वजह से सड़क गीली थी।
मयंक, बारिश होने की वजह से रास्ता गीला और फिसलन वाला हो गया है। आप प्लीज़ बाइक को धीरे से चलाना।
रोशनी, तुम फ़िक्र मत करो।
एक पुल के ऊपर से जब मयंक अपनी बाइक लेकर जा रहा था, तभी सामने से एक कार को आता देख मयंक का बैलेंस बिगड़ गया और उसकी बाइक पुल के नीचे नदी में जाकर गिर जाती है। गाँव वालों ने जैसे तैसे मयंक को बचा लिया, लेकिन रोशनी की लाश नहीं मिली। मयंक को जब होश आया तो वो रोशनी को ढूँढने लगा, मगर ना मिलने पर वो बहुत रोया। अब मयंक बहुत गुमसुम और मायूस हो गया। उसको डिप्रेशन की बीमारी लग गई। डॉक्टर ने उसे नींद का इंजेक्शन दिया, मगर जब भी वो सोता उसके सपने में वही तालाब आता। उसे लगता मानो वो तालाब में डूब रहा है और कोई उसे तालाब के अंदर खींच रहा है।
आओ मयंक, आओ मेरे पास, आओ आओ मयंक।
कभी सपने में रोशनी उसको बुलाकर तालाब के किनारे घूमती है तो कभी वो तालाब में रोशनी के साथ बोटिंग कर रहा होता है। नींद के इंजेक्शन का भी उस पर कोई असर नहीं होता। उसकी हालत बद से बदतर होती जा रही थी। एक रात मयंक सो रहा था कि तभी उसके पास एक साया आता है।
<laughs> मयंक, उठो उठो मयंक, देखो मैं रोशनी।
मयंक उठ जाता है और उसको वो चुड़ैल रोशनी के जैसे नजर आ रही थी।
रोशनी, तुम कहाँ थी? देखो मेरा क्या हाल हो गया तुम्हारे बिना।
तभी तो मैं तुम्हें लेने आई हूँ। चलो मेरे साथ। आओ मयंक, आओ मेरे पास, आओ आओ मयंक।
मयंक उस चुड़ैल के साथ घर खट पर पहुँच जाता है और नीचे कूदने ही वाला था कि तभी उसके पिताजी उसको पकड़ लेते हैं।
मयंक, तू ये क्या करने वाला था बेटा?
तभी वो चुड़ैल वहाँ से गायब हो जाती है।
रोशनी रोशनी, कहाँ चली गई तुम? रोशनी!
पिताजी मयंक को वापस उसके रूम में ले जाते हैं और सुला देते हैं। उसके माता पिता ये सब देख नहीं पा रहे थे। उन्होंने बहुत पहुँचे हुए पंडित जी को मयंक की कुंडली दिखाई और कहा,
मयंक की शादी एक गलत मुहूर्त पर हुई थी, इसलिए ऐसा हुआ। अब आपको मयंक की दूसरी शादी कर देनी चाहिए।
लेकिन पंडित जी, अब हम क्या करें?
बहन जी, आपके बेटे को उसकी पहली पत्नी की आत्मा अपने साथ लेकर जाना चाहती है।
ये आप क्या बोल रहे हैं पंडित जी?
मैं एकदम ठीक बोल रहा हूँ।
और पंडित जी उन दोनों को एक उपाय के लिए बताते हैं। मयंक के पिता कुछ कुछ समझ रहे थे। उन्होंने कहा,
ठीक है पंडित जी, मैं कल ही मयंक को लेकर उस जगह जाता हूँ।
मयंक के माता पिता वापस घर पर आ जाते हैं।
मयंक, कल मैं तुम्हारे साथ उसी जगह चलूँगा जहाँ तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था।
अगले दिन मयंक और उसके पिता उसी जगह पहुँच जाते हैं जहाँ उसका एक्सीडेंट हुआ था।
पिताजी, यही है वो जगह जहाँ हमारा एक्सीडेंट हुआ था और हम इसी नदी में गिर गए थे।
मयंक और उसके पिताजी वहाँ पर कुछ देर रहे और उसके बाद वहाँ से जाने लगते हैं। लेकिन तभी मयंक को नदी के दूसरे किनारे रोशनी खड़ी हुई दिखाई देती है। वो रोशनी को देखकर ज़ोर ज़ोर से चीखने लगता है।
रोशनी, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, रोशनी रोशनी, मैं आ रहा हूँ।
मयंक के पिता उसको बड़ी मुश्किल से रोकते हैं। तभी दूसरे किनारे खड़ी हुई रोशनी अब एक चुड़ैल बन चुकी थी। वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती है।
कोई भी मेरे मयंक को मुझसे मिलने से नहीं रोक सकता। अगर कोई हमारे बीच आया तो मैं उसकी जान ले लूँगी।
अब मयंक के पिताजी भी उस चुड़ैल को देखकर डर जाते हैं और वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन मयंक वहाँ से जाने को तैयार ही नहीं था।
मयंक, मेरे पास आओ। देखो, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी।
हाँ हाँ रोशनी, मैं भी कब से तुम्हारे पास आना चाहता था।
आओ मयंक, आओ मेरे पास, आओ आओ मयंक।
मयंक अपने पिता को छोड़कर उस चुड़ैल की तरफ़ जाने लगता है, लेकिन उसके पिताजी उसको रोकते हैं।
मयंक मयंक रुक जा बेटा, तू कहाँ जा रहा है?
मयंक के पिताजी मयंक को रोकने के लिए उसके पीछे जाने लगते हैं कि तभी वो चुड़ैल उड़ती हुई आती है और मयंक के पिताजी पर हमला कर देती है। पिताजी वहाँ से दूर जाकर गिरते हैं।
मयंक बस मेरा है और मैं इसको अपने साथ लेकर जाऊँगी। किसी को भी ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी। अगर कोई भी हम दोनों के बीच आएगा।
तभी वो अपने हाथ में पंडित जी का दिया हुआ ताबीज निकालकर पकड़ लेते हैं और वो चुड़ैल वहाँ से गायब हो जाती है।
बेटा मयंक, जल्दी से यहाँ आ जाओ।
पिताजी मयंक को लेकर वहाँ से वापस ले जाने लगते हैं, लेकिन फिर से वो चुड़ैल वहाँ पर आ जाती है और पिताजी पर फिर से हमला कर देती है। वो फिर से दूर जाकर गिरते हैं। वो चुड़ैल फिर से पिताजी पर हमला कर देती है और वहीं पास के पेड़ को उखाड़ कर पिताजी के ऊपर गिरा देती है।
किसी को भी ज़िंदा नहीं छोड़ूँगी। अगर कोई भी हम दोनों के बीच आएगा।
चुड़ैल अब मयंक को अपने साथ नदी की तरफ़ ले जाने लगती है और उसको लेकर नदी में कूद जाती है। मयंक भी उस नदी में छलांग लगा देता है।
नहीं मयंक, बेटे, ऐसा नहीं हो सकता।
तभी वहाँ पर पंडित जी और मयंक की माता जी भी पहुँच जाते हैं। वो मयंक के पिताजी को निकालते हैं और फिर पंडित जी जल्दी से अपना कार्य करने लग जाते हैं।
आप ये गंगा जल की बोतल इस नदी में उड़ेल दो।
पिताजी गंगा जल नदी में उड़ेलते हैं तो पंडित जी वहीं नदी के किनारे मंत्र पढ़ने लगते हैं और कुछ लकड़ियाँ जलाकर बैठ जाते हैं।
कहाँ है तू चुड़ैल? बाहर निकल, जल्दी से आजा बाहर। अगर तू बाहर नहीं आई तो मैं तुझे इसी जल में भस्म कर दूँगा अभी। फिर तू कभी भी मयंक को नहीं पा सकेगी। अपनी सलामती चाहती है तो जल्दी कर।
कुछ ही देर बाद वो चुड़ैल बाहर आ जाती है।
रुको, मुझे भस्म मत करना। लो, मैं बाहर आ गई। तुम सब चले जाओ यहाँ से। मेरी किसी से भी कोई दुश्मनी नहीं। मैं बस अपने मयंक को लेकर यहाँ से हमेशा हमेशा के लिए चली जाऊँगी।
ये तेरा पति था और तू इसकी ही जान लेना चाहती है। क्या ये सब करने से तुझे मुक्ति मिल जाएगी? नहीं चुड़ैल, ऐसा करने से तेरे साथ साथ मयंक भी तड़पता रहेगा। क्या तू इसको भी कष्ट देना चाहती है?
नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं चाहती। लेकिन अगर मैंने मयंक को छोड़ दिया तो मैं भी इसी तरह तड़पती रहूँगी।
तू चिंता मत कर, मैं तुझे मुक्ति दिलवाऊँगा। तो मयंक को छोड़ दे, मैं वादा करता हूँ कि तुझे मुक्ति दिलवाऊँगा।
मुझे बता कि तेरा मृत शरीर कहाँ पर है।
उस झाड़ी में रखा हुआ है, लेकिन अगर तुमने उसको जला दिया तो मैं मयंक से दूर हो जाऊँगी। नहीं, मैं तुमको ऐसा नहीं करने दूँगी।
तू मयंक को यहाँ पर लेकर आ जल्दी से, क्योंकि उसके हाथों से ही तुझे मुक्ति मिलेगी।
फिर वो चुड़ैल मयंक को नदी से बाहर ले आती है। फिर पंडित जी सारे विधि विधान से उसके मृत शरीर का संस्कार करवा देते हैं, जिससे अब रोशनी की आत्मा को मुक्ति मिल गई थी और अब मयंक भी ठीक हो गया था।
अब आपका बेटा एकदम से ठीक हो जाएगा, क्योंकि अब ये चुड़ैल यहाँ पर कभी दोबारा वापस नहीं आएगी। इसको मुक्ति मिल गई है। अब आप अपने बेटे की दोबारा से शादी कर सकते हैं।
<laughs> कितने लोगों को पसंद आया वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकॉन दबाइए। <laughs> सब्सक्राइब करना मत भूलना। <laughs>